तो विल्कम है आप सभी का मेरे युटूब चैनल के इस दोस्तों एक गाउं के इंदर एक गरीब परिवार होता है गरीब परिवार में कोई भी लड़का नहीं होता कोई भी संतान नहीं होती काफी समय बाग एक लड़का होता है और लड़के के माबाप चाहते हैं कि वो मैं जोइनिंग ले तो लड़की के माबाप उसको पढ़ाना चालु करते हैं न होता है पांच साल का होता है उसमें और एक जुनुन जानता है वह हर चीज इंडियन आर्मी के बारे में सर्च करता रहता है मतलब इंडियन आर्मी का एस इतना बड़ा फैन हो जाता है कि उसके कमरे में टोटल इंडियन आर्मी की भी चीज़े खाते बैड़ते उठते सूते बस एकी चीज़ सूचता हो इंडियन आर्मी फैमिली और जुनुन पैदा करती है भाई तेरे को इंडियन आर्मी में जाना है जैसे इसे बड़ा होता है उसके अंदर भी और जुनुन बढ़ता जाता है कि हाँ मेरे को इंडियन आर्मी के अंदर स्लेक्षन करना है जोनिंग लेनी है अभी लड़का पढ़ाई करना है दीर दीर क्लास अब वह होता क्या है कि बड़तिया देखना चालू करता है रेस लगाना चालू करता है भरतियां देखना चालू करता है रेस ऐसी हो जाती है कि उसके आगे कोई भी टिकता ही नहीं है कई भरतियां देखता है उसका सेलेक्शन मतलब काफी करीब आ के नहीं हो पाता है फिर भी भरतियां देखता रहता है देखता रहता है हर भरती का इंतियार करता है हर चीज का इंटियान होता है इंडियानार्मी में और वो कुंणк यह करते हैं कि किसी न रहुत ही कि चत्ने का उसकी चत्वी बाड़ भार उसे बाहर निकाल ली होता है कि हमने अपने लड़के को इंडियन आर्मी के अंदर भीजना है तो होता क्या है बहुत सारी लड़का बहुत सारी भरतियां देखता और फेल होता सुफवाई नहीं लिखा मैं भरती नहीं हो सकता अई लेकिन फिर उसकी में रखung के अंतर जुनून डालती हैं अलौh कि तेरे को इंडियन आर्मी में होना कि उसकी फैमिली है उसे बहुत साथ ही लोग की इध्यंपल देताय जों इंडियन आरमी में नायुएं जो इंडियन आर्मी में सहीद हो गए जो इंडियन आर्मी से सकसेज हो गए जिनका नाम रोसन हो गया उसकी फैमिली बहुत सार एक्जेमपल देती है फिर उसके अंदर जुनून जागता है फिर वो कोशिस करने लगता है फिर दोड़ने लगता है फिर फॉर्म फिलप करता है फिर उसकी दो तीन बार फिर छटने हो जाती है अभी उसके हांत खड़े हो चूत के होते हैं कि अब शायद मैं नहीं हो सकता एक दम मुझे टोट चुकी होती है उसकी फैमिली फिर उसके माइंड में चीछ डालते हैं कि भाई तेरा बच्पन से सपना था बच्पन से तु जै प्रकत कहां गई तेरे अंदर की फिर उसके अंदर जुनून जागता है कि हां यार मैं तो बच्पन से इंडियन आर्मी में होना चाहता था फिर वो कोशिस करता है फिर फोंफिल अप करता है और फिर तोड़ने लगता है फिर एक दिन ऐसा भी टाइम आता है कि उसे एक्ज काम उसका कंप्लीट हो जाता है इंडियन आर्मी का और उसका इंडियन आर्मी में सेलेक्शन हो जाता है लड़के का इंडियन आर्मी के अंदर सेलेक्शन हो जाता है अभी सेलेक्शन होने के बाद जोनिंग लेटर आता है जोन करता है जोन करने के कुस्ता ही बाद आता है तो उसके उसकी फैमिली पूछती है और उसके गाउं महुले के सारे लड़के पूछते हैं कि यह सब कैसे पूसिबल कर दिया तूने तू तो हार मान चुका था तू तो हार मान चुका था तेरे अंदर दम नहीं था फिरे तूने यह सब कैसे कम्प्लिट कर दिया दोस्तों लड़के ने बहुत प्यारा अंसर दिया एक बहुत प्यारा अंसर दिया लड़के ने आप सभी को बताना चाहता हूँ लड़के ने अपने माबाप को और सभी महले वालों को बस एक ही संदिश दिया कि ये सब पोसिबल मेरे माबाप की वज़े से वा मुझे वही यह सपना याद दिलाती थी जो मैं बच्पन से देखा करता था मुझे उसी चीज की याद दिलाती थी मेरी फैमिली जो मैं सूचा करता था जो मैं बनना चाता था मुझे उसी राह पर लेके जाती थी मेरी फैमिली मेरी फैमिली ने मैं कभी भी अगर डिष्ट अपने मार्ग से बढ़का तो मेरी फैमिली ने मुझे उसी मार्ग पर लाकर खड़ा करती है जो मैं बनना चाहता था मैंने जो सपना देखा था मैं कभी-कभी पीछे हट जाता था कि साध अब मेरे से नहीं हो पाएगा बट मेरी फैमिली मेरे अंदर जुनून डालती थी दोस्त मॉरल इस्टूरी यही है कि आप जो बनना चाहते हैं बिना परिस्रम के कभी बन नहीं सकते बाई बस एकी चीजे जिस फिल्ड में कूदे हो आप गिवप मत करो निवर गिवप एटिट्यूट के साथ रहो मैं गरंटी देता हूं सकसे सो हंड्रेट पर्सेंट मिलेगी कहीं न कहीं जो आप बनना चाहते हैं जो आप पाना चाहते हैं उसमें आपकी मापाप का बहुत करना है लड़के ने हार माली बस उसके माबाप ने हार नहीं मानी माबाप ने हमेशा उसके इंदर बिल पाउर डाली जिसकी बएसे लड़का आर्मी में हुआ दोस्त लड़के को कामयाभी मिली मैं ही बताना चाहता हूँ कि क्या हुआ हर काम आपको SUCCESS की करीब ले जा सकता है आपको कामयाभD बना सकता है और आपको बहुत बड़ा आदमी भी बना सकता है और लास्ट मैं थेंकई सुमच वीडियो को लाइक करें कमेंट करें, चैनल को सस्क्राइब करें और मेरे दोस्त इस्टाग्राम पर जरूर फोलो करें